वक्रतुंड महाकाई सूर्यकोटि समप्रभ निर्विग्नम कुरुमे देव सर्वकार्येशु सर्वदाई वक्रतुंड में अनुपकार्येश। सब critics कोई जा एक सोबरे को किन अो पुग थे तेख चजको अो ते रहे थेन से देख घडल हो ऩढँ खुट कि था रख स्ट्ड था रिख हो जय बाप करतीकि कि नहीं बांग रहे हो पीछा कर रहे हैं यह सब जोर सिपाय खेल कहल हो ग्यां तुम जानती हो न हम कैसे लोग हैं हम अपना बढ़ाया वा कदम फिशे नहीं हडाते हैं यह जानते वे भी हमारे धंदे में टांग अड़ा है तो मैं कैसे छोड़ दूँ हाथ आये दुश्मन को कोई छोड़ना या पगले तुरे दुश्मनी मोल ली है तो तुझे मरना ही होगा या फिर मुझे मरना ह होगा अब तेरी मौत आ गई है गोपाल बॉल दिल की दो रोता है वाएं तरफ में ताजिए नहीं नहीं भगवाल को नहीं है धनपाल देख तो बेटा मर गया क्या वाव ऐसा लगता है पाटी लभी तक जिन्दा है ऐसा क्या तो फिर एक गोली और मार देता हूँ साथी का नंपर आ दे हाँ मंजिल को तू पाले तुझे का हाथ मिला तो कौन हमें रूखेगा हिम्मत से तू आगे बढ़ना आगे बढ़ना पीछे की चोड़ो आज सुन को बतलाता हूँ मंजिल के से बादे है पनकों में तू पर ले हिम्मत मंजिल चुमेगे एक दम सूरग देगा तुझे किरने सपलता की लेके हाथ में मसाथ पढ़ जा तू राहूं पर राहूं में तू पाहूं भी तरना ना रखना हिम्मत तू दीप से शोला बन कर दिखा नदयों की धारा से जो टकरा कर आगे बढ़ता उसी को जीवन में की नारा मिला ये धुन बजा देगी तू ऐसा गुनगुना विजाओं में गुंजे चाय प्यार का खुमार कदम बड़े हैं तो मंजिल पर ही रुकेंगे दिल में जो अर्मा है पूरे तो होंगे ही चत्तां से टक्लाजा करते तो ये साफित पाता है मंजिल जो जीता है प्यार में बामी की को भूला आर्ये को तू भूला मुझे तू आगे बढ़ना आगे बढ़ना पीचे की चोड़ो आज तुम को बतलाता हूँ मंजिल के से बादे हैं पनकों में तू पर ले हिम्मत मंजिल चुमेंगे एक दम सूरद देगा तुझे कीरने सपल तकी लेखे हाथ में मसाल पढ़ जा तू राहूं पर राहूं में तू पाहूं में तरना ना रखना हिम्मत तू दीप से शोला बन खर दिखा नद्यों की धारा से जो टकरा कर आगे बढ़ता उसी को जीवन में की नारा मिला परनाम से नम्मा परनाम तुमारे शहर आ गया हूँ अब मेरे साथ जो बुरा होगा बड़ा होगा आपी को देखना है दुकान में कोई है ए चाई दो आपको साधा चाहिए यह स्पेशल कोई भी देयार चलेगी इस शहर में नए आय होका क्या क्या नए लोगों चाई नहीं देती हो क्या बड़े मज़ा किया लगते हो भाई जीने के लिए हसना हो तो चाहिए न यार अरे मास्टर एक स्पेशल चाहिए बना दो जल्दी बना या अब का चाहिए ओई चाहिए जल्दी ला तो अभी क्या दिया था चाय के यह? मैं तो गरम पानी समझके कुल्ला करेके पने गला साफ किया था जल्दी ला यार अच्छा तुम कौन से शहर से आये हो भाई कल लूँ शहर में, आज इस शहर में जल्दी चाय ला यार अरे भाई मास्टर जल्दी से एक और चाय बना दू अच्छा तेरा नाम क्या है? शोबा सुनो, अपनी बेटी को बेचने से पहले एक बार सोच लो बेहन, हमारे पास जहर खरीदने के लिए पैसे नहीं है कल के बार में क्या सोचेंगे? मा, मैं आज के बाद कभी खाना नहीं मांगूंगी कपड़े भी नहीं मांगूंगी मा, मैं जे मत बेचो मा मैं तुमारे भी नहीं जी सकती, मैं पढ़ना जाती हूं मा मुझे मत बेचो मा सुनो, यहां आओ बेटी तु पढ़ना चाहती है ना, मैं तुझे पढ़ाऊंगी तुझे अच्छे स्कूल में भरती कराकर तुझे अच्छे-च्छे कपड़े भी दिलाऊंगी, तुझे और क्या जाईए ये लो बहन मामा, मैं यहां नहीं रोंगी, मुझे अपने साथ ले चलो मा सुनो, तुम दोनों यहां पर रहोगे, तो ये जित ऐसे ही करती रहेगी नहीं, मुझे मत बेचो मा तुम खड़ खड़ क्या देख रहे हो, लड़की को अंतर लेख जाओ नहीं, मैंनी जाओंगी, मैंनी जाओंगी, छोड़ो मुझे, माम मुझे छोड़ो जाओ उसको पकड़ो अरे संभाल के बेटा ये क्या हो गया क्या बात है बेटा बोलो क्या बात है क्यों भाग रही थी हाँ चाचा माँ मुझे यहाँ छोड़के चली गए मुझे अपने साथ ले जाने के लिए कौना इतनी सी बात है मैं तुम्हारी मा के समझाता हूं कहां तुम्हारी मा है चाचा मैं के साथ नहीं जाओंगी यह बहुत बुरे लोग है मुझे इनके साथ मत बेचो बच्ची जाने से मना कर दिये हाथ छोड़ बेच इस मामले में टांग मतला देख पूरे पैसे देखे खरीदा इस लड़की को मैंने अरी चल है यहां नया है क्या यहां हुकमत मेरी है यहां रहना है तो आख कान मुझ बंतर रहो वहना मेरे जल जाओगे तुम समझ लो बच्ची स्टी टार॥ – । ट्याज डिए निजा! कि और तुर्ट अई कर दो कि अज़ुआ कर सर्में लफड़ा नहीं कर रहा हूं वह लग शुरू किये उस बच्ची को जबरदसी लेकर जा रहे हैं, पहले उस बच्ची को बचाओ हिफाज़त करना मैं जानता हूँ, पहले तू पुलिस सेशन कल मेरी बात सुनो सर, मेरी बात तो सुनिये सर उस बच्ची की हिफाज़त की जिए सर पुलिस के उपर हाथ उठाता है अपने आपको क्या समझता है तेरी तो तुझे अब समझाता हूँ पुलिस क्या होती है करकार ने तुम लोगों अच्छी पोस्टिंग दी है अच्छी तंखा देती है बीवी बच्चों के साथ रहने के लिए मकान इंक्रीमेंट मेडिकल फेसिलिटी अलावा अलावा सब कुछ करती है सरकारी काम करने के बदले उस धन्यों भाई की गुलामी करते हो जहां अपराद हो वहां अपराद ना रोक कर उस बच्ची को न्याई दिलाने के बदले मुझे यहां उठा के लाकर तुम कानून की हिफाज़त कर रहे हो क्या आज के बाद इस कावरी पेट जूरिस्टिक्षन में कोई भी सम्मझ रखने वाला पुलिस वाला गलती करेगा नहीं गलती देखेगा नहीं और ना ही गलती करने वाले की मज़द करेगा रोल्स रिगलेशन बताने वाले तुम कौन होते हो कानून तोड़ने वाले गुनागारों को सजा दिलाने वाला कानून की गद्दी पर बैठ कर कानून का इंसाफ करने वाला है ये आरिया कावारी पे जूरिस्टिक्षन में अपनी अपॉइंटमेंट लेकर आया है ये पुलिस आफिसर आरिया कर दोका मिलि वाले देल कि आरिया ये पर खबनुट्स जाराइ। का पर एंसे आरिया झातना है ये शावताप़क्वें ये जान फोका ये खबने उन्याम झातना है वाले धकисл member about it कि ई कि लवार पत्समातर है एह खबंपत्समाते से का में अव्टन अहाँ, कल जब तुम मेरे आद्मियों से बिगड़ गए थे तब ही मैं समझ गई कि तुम साधारन आद्मी नहीं हो शड़ाप, मेरे यहाँ आने का कारण तुम्हारे जैसे जबान मर्द, इस धन्नो भाई के गर क्यों आएगा भला? योवन की प्यास बुजाने के लिए धन्नो भाई, कानून के साथ मजात करने वल और कानून की धजिया उड़ाने वालों को ये आरिया कभी नहीं छोड़ता ए भुलेस, धन्नो भाई का घर यानी चोटा राजय जैसा है प्यासों को कुए तक आना ही पड़ता है तुम अगर ब्रह्मचारी हो, तो धन्नो भाई के घर नहीं आना चाहिए था तुम जैसा समझते वैसे मैं नहीं हूँ हिंदुस्तान एक नारी प्रदान देश माना जाता है एक नारी होकर नारी जाप को कलंकित करने वाली तुम जैसी चंडालिन को सुधारने के लिए ही मैं यहां आया हूँ ओफिसर्स, मूव खेरो ओफिसर तुम्हारे ओफिसर्स ने बोला तो तुम यहां गुसे चले आये तुम्हारे ऊपर के ओफिसर्स से अभी तुम्हारी बात कराती हूँ रुक बच्चे एसपी साब में सब कुछ ठीक है ना मैं धन्नो बाई बोल रही हूँ क्या बात है ये आर्या किस दुनिया से आया है वो भी धन्नो बाई के घर रे डालने आया है उसे जरा समझाईए ना हों जो हाँ अरे आर्या जूटी जॉइन करने के बाद हमसे रिपोर्ट करने के बजाए तुम सीजे उधर क्यों चले गए यहां हो रहे वैश्य विर्ति को रोकने के लिए ही मैं यहां आया हूँ आरे उससे कुछ भी करने दो तुम क्यों टांग खींच रहे उसकी तुमने वहां कदम रखा वही पहली गलती है उससे माफी मांकर सीजे मेरे पास आओ एक पुलीस अफिसर होते हुए इस तरह की बढ़वा के नहीं करते तुम्हें शरम नहीं आती है क्या क्या मख़ास कर रहा हो बंद करके बैठे रहो हूँ कि अब पूद कि अब पूद कि अब पूद कि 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 अब इस शराफ से छोड़ दिया तो ठीक होगा भूल कर भी मेरे उपर अगर हाद उठाया तो तुम्हारे बदन से यह खा की वर्दी उतर जाएगी इधर आईए अब इस औरत का क्या हसर होना चाहिए यह तुम लोग जानती हो ना जानती है तो इंतजार कि शुरू हो जाईए उसके साथ और कानून क्या है उससे अच्छी तरह से समझा देना यह आर्या उसके चमड़ी पे बहुत ज्यादा धूर जमी हुई है लाठी पूजा करो उसकी अंजाम मैं देखें हलो यह है सर आपका पूर है हलो है अकल क्या अंदे हो समाच सेवी का धन्यूबाई को ग्यू पकड़का रखा है स्वावी सर आपके लिए समाच सेवी का हो सकती है वो समाच सेवी का नहीं है उसे रंगे हाथों गलती करते हुए मैंने पकड़ा है सब सबुत मेरे पास है बेचारी अवरतों का पेट पाल रही है कोई तुमारे घर की अवरतों से धन्दा ने करवा रही है सीधी तरह से फोन रख दो नहीं तो शरयाम तुम्हें मारते हुए लौक अप में लाके है किस से बात कर रहा है मालूमत तुझे अभे बंत कर और फोन रख क्यों सर टेंश हो गया किसी गुंडे ने फोन किया किया नहीं यहां का MLE फोन पर था अपने सीनियर ओफिसरों से किस तरह बात करनी चाहिए इतनी भी तमीज नहीं है तुछ में उसे भी घलत बात किये काफी बतमीजी कि इसने सर आपने फोन किया था और किसने फोन किया था I am extremely sorry सर सर इसको अरस्ट करने के बाद मैं MLA, Party President, Commissioner कई नामों से फोन आ रहे हैं सर ऐसा यहां कोई भी नहीं है यही मेरा भी शक्ता सर और फोन करने वाले की फोन पर शकल थो न दिखती है अच्छा अच्छा उसे जल्दी बाहर निकालो छोड़ने के लिए तो मैं सोच रहूं सर लेकिन लेकिन? क्या लेकिन? मतलब आपके बारे में बहुत बुरा बला कहा है सर क्या बोली? इतनी लोगों के सामने कैसे? जो भी है जल्दी बोलो मैं चुटकी बजाओं तो तुमारे डिपार्टमेंट का एसपी मेरी चोकरता की कुट्टे की तरफ़ा हो जाएगा इसलिए मैंने कभी कुट्टा नहीं पाला है मेरी चूस के फेंगी हड़ी को जवाने वाला कुट्टा है वो और और क्या-क्या बोली है सब मैं कैसे बोली मेरे बारे में तु ऐसा बोली पुलीस डिपार्टमेंट का एसपी तुमारे घर का कुट्टा है क्या ए ओफिसर आरिया सर उसको छोड़ना नहीं सबक सिखा उसे आप अपने काम शुरू कीजिए नहीं सर सर अपने एमेले साप के बारे में भी वहाँ गुंदी काथी बाते किये सर इसलिए मैंने उसके एमेले बना दिया है और और भी बहुत कुछ बोली है सर ये बहुत कमी नहीं हो रहत है ठर्ट डिकरी का जरूर इस्तिमाल करना हे यारिया सर मेरे सामने दस जंडे लगाओ पर अखरी जम तक यही शड़नी चाहिए ऐसा कोई केस बनाओ अगर इसे फोन जाहे जिस किसी का भी फोन आए मैं हूना तो किसे अच्छा तुम्हें चलता हूँ सर नहीं सर अच्छा अच्छा भाबी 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 अच्छा अच्छा तरह सजा देंगे भाबी अरे भती जे के पैदा होने के फीन महीने पहले ही उसका जन्म दिन मना रहा हूँ एडवांस मेनी मोर हैपी रिटर्स ऑफ दे ठीक है न भाबी ये क्या आरिया पूरे घर को तुमने खिलोने से सजा दिया है सब लोग जन्म दिन साल में एक बार मनाते हैं और तुम तो हर मेने मना रहे हो बहुत सिंपल है भाबी बच्छे के पैदा होने तक महीने में एक बार सेलिबरेट करेंगे उसके पैदा होने एक बाद, साल में एक बाद करेंगे, क्यों भाईया? इस बार लड़की ही होगी। लड़की? देखो भावी, हर औरत बच्चा पाज़ा करने से पहले यही चाती है जिसको लड़का पैदा हो। मगर आप क्यो लड़की चाती है? नई, नई, ऐसा नहीं होगा, आपको लड़का ही पैदा होगा। नहीं रे, मेरा तो लड़का है ही है। लड़का है? कहां है? कहां है भाबी? मेरी आँखों के सामने हैं। आँखों के... मैं... पिछले जन्नम में मैंने जिरूर कोई पुन्य कमायोंगे, जो तुम जैसा बेटा मुझे मिला। सच बोलो, तुम्हें अपनी मा की याद आ रही है ना? नहीं भाबी, तुम्हारे जैसी मा पाने के लिए मैंने ही पुन्य किये हैं। मुझे मा की याद ना है, आपने इस तरह मुझे पाला है। लेकिन अब मुझे किसी बात का डर नहीं है। क्यों रहे? सुनो भाबी, बेटा होगा तो मुझे तो बहुत छोटा होगा वो। और जैसे जैसे बड़ा होगा, आपके प्यार में मेरे से हिस्सा बंटेगा। यहीं मेरा डर है। लड़की होगी तो परेशनी कोई बात ही नहीं है। बड़ी होगी तो उसको शादी करके भेज देंगे। अरे भाबी बड़ी भाबी चल खाना खाले। पांच मिनट भाबी, अभी नहाग्याप के सामने आ रहा हूँ। देदो, देदो, अरे इतने लोगों कोई एक तो देदो मुझे, देदो ना, देदो, मेरी आवास तुम तक नहीं पोनच रही है क्या, देदो ना पेंक्डेश्वरा, नारायन, मुकुंदा, गोविंदा, पांटूरों कविरला, रवी चंद्राभाई, देदो, देदो, कोई एक तो देदो मुझे। हालो इंड्या जीट गई क्या, प्रवेश्वर तुम्हारा नाम लेते ही इंडिया टॉस जीत गई है, अब आगे-ागे देखते हैं, इंडिया माज जीत है है नहीं, मुझे प्रफिट हो जाएक जित गया तो है वागों आरे सुनो तुम कितनी भी पूजा कर लो Constable से Head Constable का प्रोमोशन बिल्कुल नहीं मिलने वाला क्या टिंडूल करने पहले बाल पर चौका हमारा हां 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 सुन लिया तुमने चौका हमारा पहले बाल पर ही हां चौका चौका है यही आदमी कभी भी सुधर्ने वाला नहीं एक क्या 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 है तेंडुल कर आउट हो गया हमारा देस बरबाद हो जाएगा क्या यह लोग क्रिकेट खिरने के लिए जाते हैं शेहर गूमने के लिए चातें पहले पता होता तो यह फुटी कोड़ी बी जाओ पर न देशी Гी के लडु मिलेंगे क्या बहुत भूग लगी है जल्दी से लडु दे दो सुभी सुभी आका मेरे दुर्वा से क्यों चिला रहे हो मेरे घर में देशी गी के लडु बने तुमें कैसे पता? मैं तो पिछली गली में भीग मांग रहा था आपके घर के देशी घी के लड़ू की खुसबू वहां से यहां तक खीच लाई हाँ तेरा नाक मनुश्य का नाक है या जानवर का आरे जो भी वो मुझे नाक तो है ना देखो भाईया मेरे परिवार के लिए जितने भी लड़ू मुझे बनाने थे वो सब अब खत्म हो गए रुको मैं थोड़ी चावल ले कराती हुआ रुक जाओ मेरे पास टाक है रात में अमर्जशी में जरुत पर जाएके यह लो रख लो रुखे नहीं चाहिए जैसी तुम्हारी मर्जी अच्छा अच्छा रुको रुको खाली हात हुमें बेश्ते हुआ अच्छा ने लगता है यही रुको में पानी लागी उस्धी जर की लाइसंस लेना पर्टा है क्या दुकान czł engagement को पैसे जेखे कोई भी बिस्राडी वाटर खरी सकता है जए त eerste ओम खिर एंपानी आता है वस्ट रम आता है गंगा का पानी कुछ सब्सक्राइब प सर अन्वा बखता की बीचारी को तुझतना गमंड है तुम तो एक घर का खाना खाके इतने गमंड ही बन गया हो जैकन मैं कितने हरो खाना खाता हूं त्यbox मुझे कितना गमंड होना चाहिए वो हमारा अपमांद करके जा रहा हूं arguing किया ककड़े हो क्या करूं उसको अरश्क का अंदर डाल दू जाते जाते बहुत अच्छी बात कह गया है वो देखो मुझे भूख लगिया जल्दी सर अंदर चलो अना बाकी इजद भी निकल जाएगी वो पालक दीजिया तो हरा अधनिया भी वो बला वो बला मार्केट में इतने सारे लोग घूम रहे हैं सबको छोड़कर मैं ही इसे दिखी हूँ इतने सारे लोगों को छोड़कर तुमने सिर्फ मुझे ही क्यों धक्का मारा है हां वो भी यहाँ पर अरे बाबा गलती से हो गया सौरी बोल दिया ना वोई सौरी कह दिया ना चलो ना तुम चुप रहो हां सब नाटक है मुझे देखो तो पता चल जाएगा बिल्कुल चौर जैसा दीख रहा है ऐसे लोग इसी ले मार्केट में आते हैं ओई ऐसे क्या देख रहा है हां गलती के लिए माफी मांग ली यह लोग हाथ भी जोड़ता हूँ अब कहो तो क्या कहो तो ठीके ठीके चलो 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 क्यों अच्छी क्लास ली न इसकी आ नहीं तुम क्या बेन अरे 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 पक्रा भई अरे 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 इसकी तो यहां तक क्या चाएं अपिस्टर्स मूव अरे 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 मैं कहा तरह चोर्चे से दिखता है मैं हो आँ बताती हूं यह दे अरे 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 पॉलिस आईए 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 पहले से पकड़ के ले जाएए सर ये नहीं ये एक बड़ा चोर है पहले इसे यहां से पकड़ के ले जाएए उल्टा लटकाईए और फिर इससे पूछिएगा कि इसने वो नेकलस कहां पे रखा है पूछे इससे मैडम आपको पता ये कौन है ये एक बड़ा चोर है लुच्चा है लफंगा है गुंडा है सब कुछ है आप जो समझ रही है गलत है ये हमारे पूलिस आफिसर है एसीपी आरिया आरिया येस आएसीपी हाँ एसीपी हाँ ये तो पूलिस आला निकला चल बाग है ये ये इस दाएसा है ही हालो हालो इक्सिसमी हालो हालो गितारी एफ वे खखबे पतारी गलगगँ आरे आरे नारे बेंा। हसलोव सबीस करो alan। धार्डह्यन Bunny येस फिर तुम गुस्सा मत किजी वो मैंने जान बिचकर वैसा नहीं किया था वो मैं गलत फेमी में पड़ गई थी न इसलिए सौरी कहने के लिए आई हूँ मुझे मालूम है गल्ती करना गुना है और गुलिगारों की मदद करना उससे ने बड़ा गुना है मालूम था तो फिर क्यों किया देखो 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 तुम अभी तक मुझसे गुस्से में हो बस एक बर कहदो कि तुमने मुझे माफ कर दिया है देखो मैं बहुत जरूरी फाइल देख रहा हूँ दिया करके मुझे डिस्टर्ब मत करो प्लीज तुम अभी तक मुझे में गुस्से में हो मैं यहां से नहीं जा माफी मावने का यह नया तरीका है क्या ठीक है ठीक है तुम जा सकती हो जब तक तुमने मुझे माफ क्या नहीं बोलोगे यहां से नहीं जाने वाली हूँ यह पागल लड़की जा तुझे मास किया क्यों रो रही हो अब क्या परिशानी है वो तुमने मेरे परस्टनल जगे को चुआ पुलीस वाले भी सिले जो मन में आया हो तरोगे जब धीरे बोलो ऑफिस में सब सुन रहे हैं प्लीज अरे मान भी जाओ ना प्लीज ओ नहीं अरे अरे चुना थे अरे यह क्या मैडम जब आप उपर गई तो एक दम की की हस्ती हुई गई थी लेकिन जब आप नीचे उतर के आई तो आखों में सावन वाद और क्या बात हैं बो आरिया क्या क्या उसने अरिया ने मेरी नहीं चुने वाली जगह को छुमा नहीं चुने वाली जगह पर चुम लिया और कहां चुमा आरिया एस्टेला मैं बात करकर राती हूं तो ड्रेस निकाल ओके क्या बात है ये तब से देख रही हूँ गुमसुम बैठी है S.P. साब ने इसके नाचुने वाली जगह में छू लिया इसमें कौन से बड़े बात है? फिर भी मैं लड़की हो ना? छी, ये सब गलत है अरे छोड़ना, शादे से पहले किया तो थ्रिल है, उसके बाद तो कॉमन हो जाता है फिर भी एक पुलीस ओफिसर ने ऐसा किया है, ये सब गलत है अरे सच, पुलीस वालों के लिए तो ये साधर्म सी बात है वो सब मैं नहीं जानती मैं अपनी गलती के लिए उससे माफी माँगने गई थी, माफ कर सकता था ना? वो सब छोड़कर फ्री एंटेटेंब्मेंट मिला ना? मज़ा ले ले हाँ, एक मेरा लवर है, बाहों में भरना चाहती हूँ, तो मीलो दूर भागता है अरे तू तो बड़ी लखी है मचला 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 तुझे दीख के ये दिल मचला डोलो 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 तेरे प्यार में पागल डोलो तीरी अदावों ते दिल मचला इसको संजादे मेरे दिल पर भी है तेरे प्यार का चाहतो होई प्रेम की ज्वाला कैसे थंडी हाँ प्रेम की ज्वाला कैसे थंडी हाँ 1942 के मोडल पे आजे दिल मेर मचला आग लगा के प्यास जगा की कहा चली दू बतला लगा की जगे वाला की जगो भी हाँ तेरी सासमसे सासे मिली जब से तबसे ही ये दिल तेरे लिए मचला कैसे करूं मैं काबू इस दिल को ओई तो कर दे इसका रसका माहा में तो लेले सान प्यार के प्यास खुझा चासी या पे मर्जा कुछ तर नमज सजना आले छलूं में से जहां मैं क्यार होगा वहाई इनकार ना करगा मचला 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 तुझे देख के दिल मचला डोलो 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 तेरी प्यार में पागल डोलो त्जय के लिए रेले आले इसन तो यारी जिलिएमित्स के लाएड and करने प्यांक networks sound in ओर टोलो डोलो जोरिक ममालन बागल नैजे अरदया व्यार में तो डोलो ए्ब displays सम वो सजना सम जवाने की वो मंगो पर हो कैसे काबो कोई तो कर तुझा तन की बुझ जाएं ये तन ही जलन हमीशा की दिखला देंगे दुनिया को प्यार में हम क्या है आज से हम जमाने के लिए दो बदनिक जाएं मंदिल अब दुर नहीं जनब एक दर रुखेंगे मंदिल की ही सजना अब तु मेरा जीवन सारा इंबाहों में बितेगा आजा कर ले इसका एक लए अभू मेरे हम सफर दीदी दीदी कौन है? कौन है? मैं हूँ दीदी, पेचाने नहीं वही आँटी, शौलापुर शिव मंदिर के पुजारी की बेटी है पुजारी की बेटी? वही जिसे आप पगली-पगली कहती थी सच्ची? वो तुम हो? कितनी बड़ी हो गई है तो क्यो मेरा नाम याद है न आपको? वो ठीक है, ऐसे अचाने की शेहर में आ गई? हाँ हम लोग इस शेहर में पढ़ाई करने के लिए आए हैं दीदी आंटी, ये यहीं पढ़ रही है फास्टल में रह रही है बहुत दिनों के बाद तुम है देखा बहुत खुश हुई आप घर को देख लिया ना, आते ही रहे ना आने की क्या, मैं तो यहाँ पर सेटल होने की सोच रहे हूँ क्या बोल रहे हैं? कुछ नहीं दीदी सच मुछ दीदी, आपने घर को अच्छा सजा रखा है अब मैं क्या बताऊं तुम लोगो इसकी सफाई में सुबे से शाम हो जाती है मैं तो काम करते करते ठक जाती हूँ वैसे कॉलेज एक हफते के लिए बंद है इसे आप यहीं रख लीजिए, आपके साहिता करेगी यह क्या मेरी साहिता करेगी? चुपकर आप ऐसे क्यों बोल रही है दीदी आपकी साहिता करने को तो मैं अपना सभागे मानती हूँ लेकिन लेकिन शाम को 6 बजे के बाद मुझे कुछ ठीक से दिखाई नहीं देता है इसलिए मैं 6 बजे के बाद ना सुबे से 6 बजे तक यहां काम कर शाम को 6 बजे जब इनके देवर आ देंगे तो वो सब को संभालेंगे तैंक्यू दीदी अब तुम लोग कब तत रुखोगी अरे नहीं नहीं हमें तो शॉपिंग के लिए जाना है हम चलते हैं दीदी अरे जब करो तुम पहली बार मेरे घर आई हो अरे अरे नहीं दीदी ये अब यहीं रहेगे ना हम आते जाते रहेंगे ठीथे दीदी चलिए अपना घर दिखाए पहले कॉफी बनाते हो उसके बाद एक कंडिशन है आज से घर का सारा काम मैं अकेले करूँगी और घर में कॉफी भी मैं ही बनाऊँगी लोके ही center चड़ती जाने मेरी चाहिं nights करें भाई अर्या आर्या क्या हुआ अरिया कोंह plant को आखो सुचित्रा है कौनिशी सुचित्रा बते है दोला फूर है वालो जो हमारे पतितीथ सुचित्रा यह मेरे देवर है पुलिस ओफिसर है नाम है आरिया नमस्ते जी ये क्या मोड़के नमस्कार कर रही है इस तरफ देखे नमस्ते करो नहीं दीदी मुझे पुलिस वालों से बहुत डर है डरती हो पुलिस वालों तुम्हें खार जेगा क्या इधर मुड़ा अगर तुम चाहते हो तो मैं कैसे माना करूं आरिया हां तुम हो हां मैं हूँ अरे मेरे सेल कैसे आई अरे तुम इसे पहले हो रहता हूं अरे भाबी इसका पूरा गिरधार मैं जानता हूं यह बहुत बड़ी नोटंकी है, नोटंकी है, दीदी, मेरे जैसी ही किसी खुद दूरत लग्की को इन्होंने देखा होगा, वो मैं ही हूँ सोचके ये कंफ्यूस हो रहे हैं, बस इतना ही, कंफ्यूस मत हो बेटा, अरे ये, ये तो मेरे लिए सरदर्थ बन गई है, सरदर्थ से परिशान है, जं करती है, हर रोज मुझे फोन करती है, जो प्रो आ रहे है, शाम छे बजे के बाद इससे दिखाई ने देता, ये नया ड्रामा कब से चालू किया, बाहर तल तुझे देख लूँगा, तुम क्या देखोगे, मैं देखूँगी, आओ बाहर, जाओ, जाओ, बस क्या मैं, है, क्या देख रहे है, जाओ, क्या है, कॉपलेट देनी है, खड़े क्यों हो, उदर बैठो, शुबा सुबा किसका मुझे देखा जा पता नहीं, क्या है बोलो, साफ मेरा खो गया, बहुत दिनों से ढून रहा हूं, मिल नहीं रहा है, साफ साफ बे, बचाओ कि तुमारा क्या मेरा कुवां हां कुवां खोंगे है तुमारा रासा है अपने खेद में खुद्व आया था उसे ज़ों कल मझेद सब्च। ॉसमारी ने हुप को सुम्स में सब्चे kann भरके की लीए और ये बवाइंक के कि लिए झासिक श्रम। ऐसके लिखा है बैदग आज़ी के मेरी मा की अंती मिच्छा थी… कूथ के मरने के लिए हैं क्या? नहीं, जाब. उस कूएं का पानी पीने के लिए हूए हूँ. आपनी मा की अंती मिच्छा पुरा करने के लिए तू, यह मेरा भीजा क्यों चाट रहा है? साहब आप खोजेंगे कि नहीं मैं कमिश्णर के पास जाओं कब कर ला जाना कितने बजे राज को साले बारा है अरे सुबर नो बजे आ जाना जाओ यहां से भेजा क्यों चाट रहा हो ठीक है साहब जाओ साहब जी बोल मज जाएगा मेरी मा की अंती में इच्छा ध्यान रखियेगा चलता हूं चलता हूं साहब अब मेरी समझ में आया कि पुलिस वालों को मुझे गंदी गंदी गालिया क्यों आती है इस तरह के लोग भगवान हमारे पास भेज जेता इसलिए हमारे मूझ से गालिया आती है और नहीं तो क्या दीदी चीनी बराबर है क्या देखिए न कैसी है अच्छा है तुम सीनिमा डिस्को गर को छोड़ कर हमेशा रसोई गर में गुसी रहती हो क्या करूं दीदी खाना बनाना नहीं सीखी तो इस घर में बहु बनके कैसे आँगी क्या बुली कुछ नहीं दीदी कुछ नहीं अरे तुम ऐसे क्यों हस रही हो असी आ गई इतना चोटा स्वेटर आप पहन सकती है क्या अरे पगली इसे मैं नहीं मेरी बच्ची पहनेगी बच्ची पहनेगी? पर वो है कहा? तुम एकदम अंदी हो क्या? मैं गर्वती हूँ बच्ची इदर है बच्ची के पैदा होने से पहले तयारी कर रही है धीरे धीरे तुम सब जान जाओगी दीरे दीरे ने अभी जानना चाहती हूँ अरे बाबा क्यों तंग कर रही है दीरे दीरे सब जान जाओगी थोड़ा से सबर रुखो ना ठीक है वहाँ बाबी को यूँ परिशान कर रही है इधर देखो मुझे छोटा सा डाउट है वहीं दीदी से क्लियर कर रही हूँ आरे यह कॉफी पी के जाओ मैं जर नहा क्या रहा हूँ भाबी भाबी चावल दो इधर देखो तुम्हे यार किसमे लाया है बहर जाओ यार से चिल्ला क्यों रहे हैं आप पानी ठंडा है क्या दर्वाजा खटकरा क्या आना था दर्वाजा खुला था इसलिए आ गई खुला था तो क्या हुआ नौक करना था ना नौक करके ही आई मुझे गलत मत संजो श्यान छे बजे के बाद मुझे कुछ भी नहीं दिखाए देता अगर तुमने दर्वाजा बंकिया था तो मैं अंदर आ सकती थी जा तुम्हें इस हालत में देखने की मेरी कॉन सी तमन्ना है अच्छा अब नाराज होना छोड़ दो माफ कोड़ दो हवलदार जी मैं हवलदार रही हूँ पुलिस ओफिसर हूँ समझ गई तुम पुलिस ओफिसर हो तो क्या मेरी बिमारी के लिए मुझे डाटोगे इस तरह अच्छा तुम्हें एक लड़की हो इस तरह सीधे बात रुमाने का क्या मतलब है तुम्हें शरम नहीं आती है क्या पुलिस और ड़की को शान के छें बज़े के बात बगवान ने अन्दा बना दिया है अरे औरे औरे देखो देखो मैंने गल्ती से बोल गया है मुझे बाफ कर दो ना फ्लीज सॉर्य शॉर्य मुझे अधिसर बंज और गल्ती हूँ ये मुझे पुजारी की बेटी का अपप वित्र कर दिया अरे अरे कहा जा रहे हो पुजारी की बेटी का अपप वित्र कर दिया ए ए नोटांकी भावी ने एक नहीं मुशिवत पाल ली है सर, Most Wanted Criminal रेपिस्ट रमाकान देशाई गोभर्धन के गुडाउन में चुपा हुआ है ऐसी पक्की खबर मिली है ऐसा क्या? अगर हम जल्दी करें तो उसे आज ही पकड़ सकते हैं ठीक है, मैं अभी आ रहा हूँ क्या है? परवा नहीं मरने के लिए अच्छी जगह डूड़ ली है हाँ? क्या हुआ है क्या हुआ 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 कुट्टी इस माल को जहां पहुचाना है पहुचा दो अभी भेजता हूं चेपोस पर टाइट सेकूर्टी है फिर आर्या भी हमारे पीछे लगा है मैं मौका देखकर खुद पहुचा दूंगा क्या है इतनी चोटी सी बात के लिए गुस्सा हो रहे हो तुम जानते नहीं है मैं पुलिस ऑफिचर हूं यह सब नोटांगी मेरे साब नहीं चलेगी तुम्हारे दिवानी हो गई हो इसलिए भाव खारे हो मेरी बात अच्छी तरह सुन ले मेरा तेरा कोई संबन्द नहीं है ए रुको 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 अपनी मा की कसम खा के बोलो कि तुम मुझसे प्यार नहीं करते हो। इस पल को यादगार बनाने के लिए.... I'm sorry... कुछ नहीं दोगी क्या... क्या है... चुमा दो न... एई कोई नहीं देख रहा है... दो न... दो ना मुझे जो यहाँ हो रहा है वो वहाँ हो रहा था हाँ जो यहाँ हो रहा है वो वहाँ हो रहा था अपने को क्या लेना चल इस जहां से दूर मेरी साजन हो हो जो यहा हो रहा है वो वहा हो रहा था प्यारी का ये असल हो रहा है प्यारी का ये असल हो रहा है प्यारी पर किसी के में नजर ना डालूं अरी तोबा मेरी तोबा वो परमेशवरा प्यार के गुर्वा में भी सीका दे जरा ओ परमेश्वरा चार के गुर्वा में भी सिखा दे जरा जो यहां हो रहा है वो वहां हो रहा था हाँ जो यहां हो रहा है वो वहां हो रहा था अपने को क्या लेना चल इस जहां से दूर मेरे साजन हो हो इनको देखो क्या देखें प्यार में तो ये सब चलता है प्यार में तो ये सब चलता है प्रेमी की ये पिंगी आजा बाडा ले हम आजा जब हो में प्यार के देवता प्यार के गुर्ह में भी सिकला दे जारा जार के देवता जार के गुर्ह में भी सिकला दे जारा झार के जार के देवता जार के रजेखें आजाए अरे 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 ये क्या कर रही हो साफ मेरा बच्चा मर रहा है साफ आपको कुछ करना ही होगा साफ देखो तुम लोगों को घबराने की जरूत नहीं है मैं आ गया हूँ पुरी पुष्टाश करूँगा सिस्टर इन बच्चों की मुझसे जाग निकल रही है साफ कीजिए लगता है फुट पॉइस्टन का केस है जल्दी कीजिए इंजेक्शन दीजिए इंजेक्शन त्यार है डॉक्टर बच्चों की हालत कैसी है अभी मैं कुछ भी ने कह सकती इनकी कंडिशन क्रिटिकल है कुछ बच्चों को बचाया जा सकता है हम पूरी कोशिश कर रहे हैं मुझे लगता है फुट पॉइस्टन का केस है अफिसर इस्कूल के स्टोर का इंचार्ज को नहीं जल्दी पता करो कि अब पिछले दस साना से यहां के स्टोर कीपर हो तुम कितना घटिया सामान आ रहे हैं यहां पर यह देखके तुम चुप कैसे रह जाते हो अच्छा सामान भेंजने के लिए सरकार को अरजी नहीं दे सकते क्या इससे सम्मद रखने वाले अधिकारियों से तुमने बात क्यों नहीं की इस बारे में बहुत बार कंप्रेंट किया सर लेकिन गुपाव जिपंगा लेने के कोई हिम्मत नहीं करता है सर करता है करते शिट, कम यह, कम यह, कम यह, फास्ट, कम फास्ट, देखिए, पहले इसे शूट कीजिए, वो गवर्दन पाल सब सुभूतों को मिटा कर कानून की आंखों में पूरी तरह से धूर जोक रहा है, राशन की दुकान से जो अच्छा आनाज आता है, उन्हें अपने गुदाम में दबा कर, बच्चों के लिए सडा हुआ अनाज भेज रहा है, बच्चों की पीने वाले दूद के पोडर में मैदा मिला रहा है, इंसानियत के खिलाफ ये खूनी खेल जो खेल रहा है, उसके साथी कौन कर रहा है, उन्हें सब इमिनेट, इमिनेट आरस्ट करो, याट सर, सर सर, एक मिनित सर, इन ऊची हस्तियों से आप पंका लेने की हिम्मत कर रहें, ये बताइए, ये सब क्या आप पब्लिसिटी के लिए कर रहे हैं, नहीं, पब्लिक के लिए है, मुझे तंखा जेने वाली पब्लिक को जो कई भी तंख करेगा, उन सब को ढून निकाल कर, उन्ह इसको मुख्यता क्यों दे रहे हैं सर, कतल का जो जुर्म है, चोरी, चमारी ये डकायती से कहीं बड़ा होता है, आज के जमाने में ग्वर्मेंट हास्पिटलों में कितने पेशन अच्छा इलाज नहीं होने की वज़य से बेरहमी से मर रहे हैं, इन सब का कारण यहीं लोग इस दिन, उसके बाद क्या करोगे, नोट खाओगे तुम लोग, आपके इस एक्शन से क्या काला बाजारी करने वाले रुख जाएंगे, वो सब मुझे नहीं मालूँ, मगर इस केस के पीछे किस का हाथ है, वो राजनितिक आदमी हो, या सरकारी आदमी हो, या कोई बलशाल है, आपका गोदाम है ये जानते हुए, उसने सीज कर दिया, उस आर्या की हिम्मत, देखा आपने, अभी है मेले सतीष महादीवन कहा है, अरे आप चिंता मत किर जिये गोर्धन जी, मैं अपने 15 साल के राजनितिक जीवन में एक से कड़क अफसरों से निपड़ चुका हूँ, ये आर्या क्या चीद है जी, अरे तू है आर्या, मैं तेरा नाम सुनका समझा था कि रिटायर होने लग कोई बुटा अफसर होगा, आर्या, सरकारी भग की अच्छा नाम है, बड़ा इंपोर्टन आफिसर पोस्ट मिलने से बदन में कुन करण सा दवर रहा होगा, पर ज्यादा पवर मत दिखाना, कार दूँगा, किसके परमीशन से गोवर्धन पराक्शन लिया, तुम्हें जान की परवा नहीं है, च्या, उसकी जान, उसको प्यारी नहीं है क्या, क्या नावटंकी दिखा रहा है, पबलिक को कश देने वाला भलेई कितना वड़ आदमी क्यों ना हो, उसे कानून के हातों से कोई नहीं बचा सकता, क्या है पबलिक, उसी पबलिक ने मुझे ML बनाया है, समाज की समस्याओं को समझ का सेवा करने वला प्रतिनी दी हूँ, मुझे सब मालूम है, ठीक है, अच्छा, एक किलो चावल का क्या दाम है, क्या मैंने बनिया की दुकान खोल रखी है, जो चावल का दाम पूछ रहे हो, ठीक है, उलास नेगर से वरोली तक का, गवर्मेंट बस में एक टिकट का दाम क खेर छोड़ो, एक लिटर केरोशिन का क्या दाम है, दहेच के लिए बहु को जलाकर मारने वाले साथ ससूर से पूछो, वो तुम्हें विस्तार से बताएंगे, ये भी ठीक है, भूल जाओ, एक वाटर बाटल, एम से रम का क्या दाम है, हाँ, वो क्या, सतर रुपए, और तुझे एमेले की पोस्ट भी चाहिए है, देख रूलिंग पार्टी के मेले पर हाट उडाया तुने, तुझे मैं नहीं छोड़ोंगा, नहीं छोड़ोंगा, तुझे मैं. रुक जा, बगार किसी परमीशन के, मेरे ही चामबर के अंदर घुशने के अलावा, एक पुलिस ऑफिसर के उपर जो तुने हाथ उठाया है इसका रियक्शन तो जनता क्या होगा ए, मैंने तुने तक माझा मार suppression और नहीं तो तेरे बात ने मार रहे cœur तुने ही मारा है मैंने कब मारा जूट मत बोल एक on duty officer को जो तुने हाथ उठाया है उसके ये दोनों साक्षी हैं क्यों officers हाँ sir, सिर्फ मारा ही नहीं आपकी जान लेने की भी कोशिश किया बेचारा, अगले चुनाव में खड़ा हो पाएगा या नहीं ए, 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 राम भजन करने वाले मुझे में लजाम मत लगाओ, भगवान तुमाख नहीं करेगा भाया, मैंने क्या गलत बोल दिया जो तुम तीनों मिलकर मुझे धमका रहे हो आपने क्या किया क्यों भई एमेले सतीज महादेव बोलकर प्यार से चपत मारी चाहो तो दुबारा प्यार से चपत मारला लेकिन याओ इ घटना के बारे में किसी को मत पताना के तुमने मुझे मारा पद्वी चली जाएगी साद साफ किये बिना 10 साफ रह सकता हूँ लेकिन पद्वी की बिना 10 मिनिट भी नहीं रह सकता میरे भाए आज के बाद किसी भी पुलिस टेशन में जाकर किसी भी ऑफिसर को धमकाने या मारने या कुछ करने की कोशिश की तो तेरा आगे पीशे नहीं देखूंगा और इतना मारूंगा बाग का सम इसके बाद मैं पुलिस के मामले में कभी धांग नहीं यडाओंगा चलता हूं वार्या जी आज का MLA, कल का MP, कल किसी और दल का परधान आएगा फिर उसका चैर्मेन आएगा ये सब छोटे लोग हैं मैं इनसे नहीं मिलना चाहता इनका गुरु जो है गोवर्धन पाल मैं उससे मिलना चाहता क्यों वेज़े भी हमारे मामलें बार बार टांग अड़ा रहे हो जोश होना चाहिए और होगा तभी जब ज्यादा से ज्यादा कमा सकोगे हम हजारों करोडों खर्च करके नेक्यूलियर बाम बनाने लगें तो बाहर के कई देश वाले हमसे हाथ मिलाकर हजारों हजार करोर उपए देंगे लेकिन मैं तुमसे डर कर नहीं आया हूँ तुम्हें जब चाहे बोल दो दे दूँगा मैं जो मांगूंगा वो तुम्हारे लिए कुछ जैदा ही होगा मगर तुम्हें वो देना ही होगा आर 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 देखा पिताजी मांग रहा रिश्वत वो भी घमन से पावर दे देंगे कितना चाहिए तुझे बंद कर दो सब बंद कर दो रोडी सम जुवा मटका दारू की भट्टी सरकार की समपती को चुराना ये सब छोड़ दो नहीं तो तुम लोग छोड़ दोगे अपनी सांसों को ओलिस पोलिस तुम लोग नहीं चांते हो बगार लिशेंज के हत्यार रखने वाले अगर तुम लोग वह— अमितनी हिमत होगी हां मैं कॉन्में में पढ़के पुलिस में नहीं आया हूं कार्प्रेशन में पढ़के पुलिस में आया हूं ठीर डालूंगा तुम्हारे पास पुलिस की पावर है तो हमारे पस लोग की पावर है शराफ से रहा तो छमा कर देंगे नहीं तो बोटी बोटी करके त जो हमारे पास है आज तुम जिस बंगले में रह रहे हो ना उसे मेरे चाचा ने अपनी रखेल को दिया था तुम्हारा येस्पी आफिस हमारा गोशाला था कॉर्परेशन आफिस हमारा सबल था हमारी ये दीवी भीग से जिने वाले तुम हमसे पंगा लिया तो खार नहीं ये समझते हुए नहीं माने तो तुम पुलीस आफिस रहोगे सरिफ फोटो फ्रेम में इन गीदर बाजियों से मैं डरने वाला नहीं हूँ अगर तुम मेरा नाखुन काटने आया तो मैं तेरी उंगली काट दूँगा अगर तुम मेरी उंगली काटने आया तो मैं तेरा हाथ काट दूगा अगर तुम मेरा हाथ काटने आया समझ ले मैं तेरा सर कलम कर दूँग सुन लो या तुम लोग सब सुन लो ये वॉर्निंग नहीं है आरिया का ओर्डर है ओर्डर है निशाना चुग्या समझते हो मैं शूटिंग में गोल्ड मेडलिस्ट हूँ उसी कोटे से मुझे इनोकरी मिली है मैं एक्शन लेने से पहले अपने आउडर का अंजाम देखूँगा क्यार कुछ देखूँगा कौन है मेरी बात छोड़िये पूलिस कॉंस्टिबल तू काराम घर पर हैं क्या उनको जरा बाहर बुलाईए वो ड्यूटी पर चले गए हैं ड्यूटी पर ठाने में नहीं घर में नहीं फिर कहां चला गया वह खेर मैं आया था बोल दीजिगा नमस्कार अरे नाम तो बताईए मेरा नाम कनक पुर्धाने वो समग जाएंगे कहां मार गया रहे तू तूझे कहां कहां ढूलू सर यह सब कोट भिजवाना है यहां सर एक मिनिट हलो आरिया बोल रहा हूं मेरा नाम द्ट्र जगदिश है त्रेशन के पास वाले रागवंदर हॉस्पेल से बोल रहा हूं यह गर्ल हाज विन रेप्ट अन हर कंडिशन इस वेरी क्रिटिकल वो आपको यह अपना बयान देना चाहती है विल्यू प्लीज कम ठीक है मैं भी आ रहा हूं आयम डॉक्टर जगदिश प्लीज कम पिराक्षे इसके हाथों फस गई थी मनिश यह होकर ऐसा कर सकता है इसकी उमीद नहीं थी तुमारी इस हालत का जिम्मेदर को ने बता सकती हो बताती हूं सर मैं कॉलेज से वापिस आ रही थी तभी गोवर्दन का बेटा बालिश्वन ने जबर्दस्य मुझे उठाकर चोड़न मुझे में गिरगिड़ा ती रही भीक मांगे तया के बेट रहा है उनसे लेकिन उन्होंने मेरी इससर लोट ली निमससा जुरूर मिलनी चाहिए सर उनिससा जुरूर मिलनी चाहिए मुझे इंसाफ तो इंसाफ चाहिए मुझे मुझे इंसाफ चाहिए अरे वाह मेरा नाम तो तो तेक तरह रटके रखा हुआ है हमारे गर अभी तक पुलिस के कुट्टे नहीं आए जब आयू खतम होती है तो यमरा जरूर आता है और जहां जुर्म होता है वहां आरिया जरूर आता है वो गुनागारो कली ना मैंने कब गुना किया तुमने जो गुना किया है उस लड़की ने अपना स्टेटमेंट दे के दम तोड़ दिया चल स्टेशन मुझे स्टिसन ले जाने की बाद छुलो पहले इस घर से बाहर जापोगी यह सुचो अपने अब चलेगा या एब जाएगी आपने बादो याएगी उाएगी आपने इस झाएगी एफ वह जा जाएगी इसरा कि अवेगी के लुझे आपने बादो और सकती हैं झाहित पर दोती हरा घौति उजाइ काा बनार्द तरोगान ते एंग जडिको पंद। कि अएव क्रौति हरा दॉप्प्पव्पश्च नाइता तो चाहिता हा दॉप्पश्च इंग मेराँ युफब्याद प्रफज चैनि अप्पश्च ड्रश्पवडर अज़ झाल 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 सत्या वती ही सत्या वती मेरी सत्या वती क्या बात है बड़ी खुच दिखाई दे रहे हो । मैं बड़ी मुस्किल से मैंने अन्रवल डॉन को आरेश किया जोटी से मिस्टेक की वज़े से हास से निकल गया लेकि आज तुमारे ले मैं गाजर का हलवा और मोगरे का गज्रा लाया हूं जोट बोल रहे हो जरू तुम्हें प्रोमोशन मिलिये तुम्हें तीन दिन से मोशन ने गए और प्रोमोशन की बात कर रहे हो याद है तुम्हें आज हमारी सादी की साल की रहा है हां जी हां जी बोलके तुम गाना मत गाओ अब हमें क्या करना है कैसे करना है कहा करना है कितना करना मैं तुम्हें एक मॉनेटर दिखाता हूँ चलो मेरे साथ तुम कुछ भी कर लो लेकिन मुझे चूना मत याद है ना बीना चूना कैसे हो सकता है इसाप मेरी प्यारी ओडियंस तुम लोगों ने तु शाधी के पहले नजाने क्या क्या किया होगा लेकिन मेरी साधी होके हम दोनों को अगर सही सलामत रहना है तो आनंद राव शास्री की भविशेवानी आद कर लो आप दोनों की कुणली तो बहुत ही अच्छी है बड़ी महरबानी आपकी साथ लेकिन लेकिन पती और पत्नी का संगम नहीं होगा तुम दोनों का दामपत्य जीवन का योग नही साथ कभी जूट नहीं हो सकता वैसे इस साथरी की बार जूट नहीं हो सकती मेरे बताने तक तुम दोनों को भूल कर भी सुआ रावाद नहीं मनानी होगी मेरे बोलने तक अगर तुम लोगों ने कुछ किया तो मर जाओगे आपने तो अपनी पत्नी के साथ मज़े से जिने क्यों नहीं देने अरे इंतिजार करते करते पूरे दो साल हो गए बड़ी उमर में अगर बच्चे पैदा होंगे तो बच्चे मुझे पर शक करेंगी कि मैं उनका असली पिता हुए या नहीं आरे वो शास्त्री एक शाधी करवाने के लिए तुम हजार जूट बोलते हो लेकिन एक जूट बोलकर तुने मेरी सुखरा टाल दी अजी थोड़ा चुप रहिए आज नहीं तो कल शास्त्री जी हमें शुब मोहरत जरूर बताएंगे शुब मोहरत निकल वाएगा मेरे अंतिम संस्कार का आरे वो शास्त्री एक ने एक दिन मैंने तुझे बलास्कार केस में नहीं वसाया और उसकी रिपोर्ट मेंने क्राइ प्रदान यहां आयाता तुझे काम करो जल्दी संदर चलिए जाओ बस बस जल्दी खतम करना घर आते ही तेरा पूजा पाट शुरू हो जाता है हो गया ना अब जा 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 पूजा कहलावा कोई काम नहीं सारे जित घंटी बजाव दीपा जड़ा तो कुछ करती रहती है समझ में नहीं आता पता नहीं न उड़तों को क्या हो गया है जब देखो तब बस थाली आरती हाथ पे घंटी और तो कामी नहीं है कैसी हो बेटी हाई माई सान कैसे हो बेटा बहुत दिन हो गए तुमको देखे वे चलो तुम लोग जाके खेलो दनपाल सेंट्रल से बात करके आया हूं चावल और शकर मंजूर कराके आया हूं उनको अगर काईदे से मिलकर एक ही साथ बाजार में बेचें मजबूती हमेश मा कहा है गुसे से वो बल रही है क्यों ऐसे खड़ी हो क्या बात हो गई वालेश्वर को पोलीस एरेस्ट करके लेके गई है इन लोगों को बेखूप बना कर वो हमारे गुदाम में गुसकर जिन्ता निकल गया कौन है वो चूहा चूहा नही रे शेर है वो रोकने वालों को मार कर मेरे सामने लेकर गया है उसका हाथ पाओ तोड़ना चाहा तो मुझे रोक कर अपंग बना कर बिठा दिया धनपाल गिरेबा पकड़ कर सवाल करने वालों को तू किसी भी तरह सबक सिखा देगा लेकिन कानू नामक लोहे को पिघलाने के लिए अधिकार नामक आग चाहिए गुरू वंश के गोवर्धन पाल की पाउं रखने वाली जगह पर सब लोगों के सामने हमारे भाई को छूकर अपवित्र करने वाला वो नीच कौन है कौन है वो आरिया कर दो कर दो कर दो बाला वो आरिया कौन है वो जिसने मेरे छोटे भाई को रस किया सर वो हाँ भूखों को पालने वाले का हाथ काटने की कोशिश की उसने हाँ खाए वो सर बाती है कि खाए वो आरिया क्या है वो एमपी का भाई है इसलिए उसे डरा कर अरेस्ट किया सुनो उसके किये गुणा के लिए उसे माफी मंगवा कर तुरंट छोड़ दो एक बार गिरफतर करके चारशिट डालने के बाद उसे छोडने का अधिकार सिर्फ अदालत को है किस से पूच कर चारशिट बनाई कमी ने जबान संभाल कर गुणा करना कानूम को पसंद नहीं और बतमी से पेश आना आरिया को पसंद नहीं बदन में खून जहर बनकर दोड़ रहा है ना इसलिए घमंड है तुम्हें तंखा देने वाली सरकार का एक हिस्सा हूँ मैं यह मत भूल अपनी खाकी वर्दी उतार कर मेरे पाउं में गिर कर तुम माफी मांगेगा नहीं तो नकसली एरिया में ट्रांसवर करा कर तेरी बाडी का अप करा दूँगा तुम्हारी डेट बाडी के लिए डिपार्डमेंट तरसेगा ऐसा नहीं किया तो मैं एमपी गोपाल गोवर्धन नहीं हूँ मैंने ये खाकी वर्दी दिखावे के लिए नहीं पहनी है मेरी साथ साल की ड्यूटी में दस जग़े पे तबादरा हुआ है मेरा उसमें एक बार भी सस्पे नहीं हुआ हूँ मैं शहर में जितनी नदियां भैती हैं एक दिन सागर में जाके मिलती हैं और उस सागर मैं ही हूँ तू चाहे लाग कोशिश कर ले मेरा कुछ ने बिगार सकेगा अपनी खाकी वर्दी का खाउप मत दिखा मुझे मेरे सामने जलकर राख हो जाएगा पिस्तोल मेरे पास भी है तुम्हें पिस्तोल इसलिए दिया गया है अगर कोई गुनेगार तुम पे हमला करे अपनी आत्मरक्षा करने के लिए मैं कॉन्वेंट में पढ़के पुलिस वाला नहीं बना हूँ कॉर्प्रेशन स्कूल में पढ़के पुलिस वाला बना हूँ तुम MP हो या ML हो उसके बारे मैं चिंता नहीं करता अगर मुझे पे हाथ रखने की कोशिश की तो तुम्हें नंगा करके बाहर खड़ा कर दूँगा तुम्हें कहां कब और कैसे देखना है ये मुझे मालूम है मुझे तु बाट में देख लेना पहले तु अपने भाई को कैसे बचाएगा उसके बारे में सोच मुझे अवे क्यों आरिया वो यंपी गोपल तुम्हारे पास आया था ना उसके साथ सरफ उससे पेश आना चाहिए इतनी भी समझ तुम्हें नहीं है सर एक अच्छे इंसान को मुझसे ज़्यादा इज्जद देने रोफिसर और कोई नहीं होगा ऐसी बात है तो उसके छोड़े भाई को रिया करके क्यों नहीं भेजा गुना करने वाले को सजा तो मिलनी चाहिए उस दरिंदो को रिहा करने के लिए कौन बोलेगा मुझसे कानून बोलेगा मैं तुमसे बोल रहा हूँ ना उसके छोड़े भाई को छोड़ दो मेरे पास एक ही जुबान है और उससे कभी मैं बदलता नहीं इस वक्त तुम मेरे नीचे काम कर रहा हूँ इस बात को याद रखना सॉरी सर गलत मत समझना हम दोनों ही इस वक्त कानून के लिए काम कर रहे हैं मौरोवर मैंने कोट में चार्शिद दाकिल कर दी है चार्शिद भेजने के बाद कुछ भी नहीं किया जा सकता एक काम करो मुस यंपी के भाई को रिहा कर उसकी जगह किसी दूसरे को पकड़ कर उसी को गुनेगार है बोलकर कोट में हजिर करो आप जो बोले हैं बिल्कु ठीक है एक काम कीजिए ना क्या है बोलो अपने डिपार्टमेंट की सिग्रेट अगर बार जाएगी तो वो अच्छी बार नहीं है आप एक काम कीजिए ना आप अपने हातों से उसे रिहा करके खुद अंदर बंद हो जाएगे ये तो आपी का आइडिया है ना इससे दो काम हो जाएगे आपको रिश्मी मिल जाएगा और उसके भाई से खाए नमक की नमक हलाली भी हो जाएगी क्या बोला तुमने सुवर गुना करना कानून को पसंद नहीं है और बत्तमीजी से बोलना इस आरिया को पसंद नहीं है अरिया अपनी आउकाद में रहो अपने पैरों पे खुलकुलाडी मार रहे हो कट जाएंगे और मैं तुम्हें बैसाखे भी नहीं दूँगा सावधान रहना बाई तुम मुझे मौका दो आर यार उसके पुलिस इस्टेशन को बम से उड़ा दूगा बेवकूफी मत करो उसे सरकार और कानून का सपोर्ट है इस मामले में हमें चाल चलनी होगी वो पुलिस वाफिसर समझ कर घमन से पावर दिखा रहा है दिखाने दो जितना दिखाता है उतना दिखाने दो कल कोट में देख लेंगे मृत लक्षमी के साथ बालिश्वर ने कोई अत्याचार नहीं किया बलके उसकी माउट छट से गिर जाने के कारण हुई ऐसा मृत लक्षमी के पिता चंदरभान जी ने लिखत में बयान देकर अपने आरोप को वापस लेने की अर्जी देने के कारण बालिश्वर बेगुना थाबित हुए इसलिए आदालत बालिश्वर को बाइदत लिहा करती है दाया करके मुझे छमा कर दीजिए आपने न्याय दिलाने का पूरा प्रयास किया लेकिन न्याय पाना मेरे भाग में नहीं है हल नहीं मुझे भी आपकी तरह संगर्श करने की इक्षा है लेकिन ना तो मेरे पास शक्ती है और ना अतनी सरकारी ताकत पहले ही एक जवान बेटी को चुका हूँ, अब दूसरी को नहीं को ना चाहता, इसलिए केस वापस ले लिया बाई जो, तेंक यू, तुम जीत गए गुरू तेंक यू, तेंक यू बालेशर को कैट करने के लिए यहां कोई जेल नहीं बनी कानून तो उनसी चिर्या इसे मालूम नहीं, ये क्या जाने नया आते हैं यार्या, अब तो मालूम हो गया ना, इस गोवर्दन परिवार के लिए कानून गौशाले में बने एक बकरे की जैसा है, चाहा तो पाला, नहीं तो बली चढ़ा करते हैं मनाते हैं, तुम जैसे नदान शिकारियों को हिरन का शिकार करना चाहिए, ये भूलकर हम जैसे शेर का सिकार किया, तो पदी बचाने के बदले अपनी जान देनी पड़ती, ये दपा होता, अच्छा, रिवालोर पे हाथ रखा, तो मैं डर जाओंगा, डर गया, अरे मैं त साड़ी पहने वाले मर्द को पैंट पहनाने वाला वंश है हमारा, तुमने हमें ही ना मर्द सम्झाया क्या, फूट जा, किसी चोरी चेवारी करने वाले को नहीं, तो पाकेट माने वाले को पकलो, सरकार से सीफारिस करके मैं खुद एवार दिवा देता हूं पुलिस वालो गुरू, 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 चलो भाथ चलो यहां से, जो चलो, अजलो मैं जब एफएफएफएद करता हूं, या तो उसे कोट सजा देती है, या फिर मैं खुद सजा देता हूं कोट को जरुत होती है गवाहों की, लेकिन इस आरियों को सिरफ सत्य की जरुत है, मैं कौर्णमेंट में पढ़ गया, पुलिश में नहीं आया हूं, कार्प्रेशन स्कूल में पढ़ के आया हूं साहर एंट जरुत है, कार्प्रेशन स्कूल पार्ड़ है, या इस आई नहीं मारे कोखून जुल्म और सितम, लेकिन तुम मारे कोखून जूल्म और सितम। सुनिये आपके बेटे ने एक जवान लवकी को मार डाला अदालत से रिहा होकर जाते समय उसने हमारे पुलिस अफसर का मजाक उडाते हुए गोली मारने की कोशिश की आत्म रक्षा के लिए उसने उसे मार दिया ये घटना एक संयोग वश हो गई क्यों जूट बोल रहा है तेरे पुलिस डिपार्टमेंट के सब लोग नाटक कर रहे हैं वो तेरा आरिया मेरे बेटे को जान बूच कर मारा सब जानते हुए तू चुपचाप बढ़ा है कानून तुम्हारे इसाब से चलने वाला खिल होना नहीं है यहां अकर्मन मानी करने क है ऐसले अंतिम दिनों में तू अपने परिवार के साथ आराम से रहे इसलिए तेरा ट्रांसफर रुखा कर तुझे यहीं इसी पोस्पर रुखवाया यह सोचकर कि तू मेरा साथ वफादारी के साथ निभाएगा लेकिन तू कमीने तुझ जैसे गद्दार को पालने से बै अगर हमारा अर्या ठान ले तो तुम सब लोगों की चड़ी उतार कर तुमको खुली सड़क पर परेट करा देगा सोच समझ कर बात करो मैं रूलिंग पार्टी का एंपी हो मालूम है ना रूलिंग पार्टी के एंपी हो तो सदन में जाके बैठो यहां आकर हम सब को क्यों चली नहीं किया तो मेरा नाम गोवधन पाल नहीं है मिस्टार तुम जैसा समझ रहे हो वैसा हमारा आर्या नहीं है उसके सीने को चली कर सके ऐसी गोली दुनिया में अब तक नहीं बनी सामने से अशोक इस्तंब के जब गवर से देखो तो तीन शेर दिखते हैं और ना दिखने वाला चौथा शेर है हमारा आर्या अब तुम्हें कलाम की के मिसाइल से भी ज्यादा इस फोटक है हमारा आर्या तुम्हें एक इंच सोचोगे तो वो दस इंच सोचेगा तुम्हें एक कदम उठाओगे वो दस कदम उठाएगा आकाश, धर्ती, वाईू, पानी, अगनी इन पंच महाभूतों से कहीं ज़्यादा शक्तिशाली है हमारा आर्या तुम्हारे जुल्मों सितम से बिलक्ती चीखती जंता को बचाने के लिए ही मैंने यहां आर्या को बुलाया क्यों बे गोवर्दन फाल, अपने बेटे का अंति मुर्टी जैसे हम है या फिर कुट्टे और चील के खाने के लिए वहीं पे छोड़ कर आ गया उसके शाव को कुट्टे छू सके, ऐसा उसका अंत नहीं है उसका संस्कार करने के लिए तिरी मुर्टी जैसे हम है तेरे शाव को तेरे कहे मुताबिक गली के कुट्टों से नहीं चपवाया तो मेरा नाम गोवर्दन फाल नहीं मैं दिनों दिन धूनी नहीं बना पैदा होते ही मा को मारने वाला हूँ मैं समझ गया? मेरे सामने तू क्या बड़ा बाल है हलो, ये दाएं, बाएं, आगे, पीछे इन सब की मुझे कोई चिंता नहीं है मैं जब तक हूँ, ये शहर मेरे कंट्रोल में रहेगा कल सुबा तू खुद देख लेगा कि ये सारा शहर किसके कंट्रोल में है मैं तू अघए रहे बाल तू थाइए रहे बाल झाहरा बालो में है कर दो दो भीज़ था रहे दो किसके का बाल चाहरा में है सर इस बंच से आम जंता को काफी तकलीफ हो रही है स्कूल जाने वाले बच्चे बस के लिए सडक पर खड़े हैं सर हास्पिटल में मरीजों को बहुत प्रशानी हो रही है इस बंच को तुरन नहीं तोड़ा गया तो हमारे डिपार्टमेंट का नाम बदनाम हो रही है अरे बई क्या हो गया यह बस जो रहा है अरे बस निकालो ना इस बेफुजूल बंच की वज़य से इस गरीब जनतों को कितनी परिशानी हो रही है देख रहे हो ना जल्दी गाड़ी निकालो हम नहीं निकालोंगा जब तक हमरा गोवर्धन जी हमको बस निकालने का आग्या नहीं देंगे सुनो तुमारे गोवर्धन पल बहुत बड़े आदमी होंगे तुमारे इस बेफ़जूल बंग की वज़य से स्कूल जाने वाले बच्चों को और रोगों के कितनी तकलीफ हो रही है क्या तुम जानते हो किसाव हमका नहीं मालूम जब तक हमरा गोवर्धन जी हमका नहीं बोलेंगे हम सांस भी नहीं लूंगा बस चलाना तो दूर का बात है अंकल आज मेरे एक्जाम है अगर टाइम की नहीं को फोन की तो फेल हो जाऊंगी इनको बोलिये न बस चलाने के लिए सुना तुमने अपने बच्चों का भवश्य बनाने के लिए माबब कितने मुश्किमस बच्चों के अपने स्कूल भेजते हैं पूरे साल स्कूल जाने के बाद अगर ये फाइनल एक्जाम नहीं देते हैं तो इस बच्चे का भवश्य क्या होगा ये तुमारो गोवरदन पाल जवाब देगा सीथ ये तरे से गाड़ी निकालो हम भी उतना इज़त से बोल रहा हूं कुछ भी हो जाए हम गाड़ी नहीं निकालूंगा तुमको जहून कुछ करना है लौन कर लाओ हट ये हट ये रासा चोड़िए अजी अजी सुनते हैं ये देखिए ये वारे रहा है इसे उठाकर घर से पैदर चल कर आ रही हूं कोई भी टांगे वाला ओटो वाला कोई भी चलने के लिए तया नहीं किसी भी तरह से अस्पिताल लेकर चलिए सुनिए जल्दी से कुछ कीजिए नहीं तो हम अपना बच्चा खो देंगे रोज़ोनों तरह बसको निकाल बच्चा को लेकर जाना है एक मिनट अपने बच्चे पर मुसीबत आई तो अब गाड़ी निकालने जा रहे हैं हो तुम्हारे बच्चे को तकलीफ है तो तुम बस निकालने जा अगर तुम्हारे बच्चे को कुछ हो गया तो क्या वो गोवर्दन बचा लेगा अगर ये बच्ची एक्जाम नहीं दे पाती है तो इसका भविशे क्या होगा खाकी वर्दी को छोड़ो पहले मैं और तुम दोनों पबलिक है पहले पबलिक की परिशानी को समझने की कोशिश करो अगर हम लोग एक हो गए तो अपने आपको बड़ा कहने अलो गोवर्दन पाल हमारा कुछ ने बिगार सकता किस वज़े से बंद किये थे कारण है तुम आप चाहे गौर्दन लाग बोले हम बंद नहीं रगेंगे चलो भाईयो योधा इस धड़ती का सेर के जिगरवाला यांकी ये बूरत अन्याय का यमराज है घर्यों का ये लाड़ा देव दगईवों का हिम्मत से कहता हूं के आर्या है महाल जय हो जय हो सच्छाई की जय हो जय हो आर्या की जय हो अच्छा चारों का देखों ब्रस्टा चारों का देखों जिसने कर दिया सबका बढ़ता फास जाई का ये रख बाला है दिलेरे और दिलवाला है हर कद्रे में तू बने धा आर्या आर्या सबका तू भरोसा आर्या आर्या आंधेरे का दूरिया जय हो जय हो कल तक जो लोग हमारे सामने सर नहीं उठाते थे आज हमें उनके सामने सर जुखाना पड़ रहा है आप कुछ कीजिए गौर्दन जी उस कमीने आर्या की मोत हमारे हातों से हुआ ऐसा भगवाने लिख दिया है इसलिए अपने शहर को छोड़कर हमारे शहर में आया है पिता जी आप मुझे मौका दीजिए आज उसे काट कर फेक देता हूँ चल अरे क्या कर रहे हो हाँ काना तुम लोग क्या कर रहे हैं तुम लोग ? कौन तुम लोग ? हलो ॏ यार या तू शहर को बचाने वालवसुछ थैन आ और ते loan को बचाने के लिए कुट्दा भी नहीं आया है तू को बल रहे है तेरी खिद्मत करने आया था तू नहीं मिला तेरी भावी मिली तेरी भावी प्रेगनेंट है ना उसकी अच्छी तरह खिद्मत करके चले जाएंगे हम अबे और तो पे गया जो रज्वाश करते बें ही जड़े तेरी तो एक पुलिस वाले के घर घुश कर ऐसी खिद्मत करने वाले को हिंज़ुडा नहीं समझना चाहिए हिमत वाला समझों डर से काप प्रेई अपनी भावी को तू आखों से तो देख नहीं सकता इसलिए उसकी आवाज तू कानों से सुन ले अपने बच्चे के लिए जान उताती है ना चब 20 साल तक प्यार से पाल पोस्ट कर अपने बच्चे को उस आर्या ने माँ डाला तो सोच मैं कितना थड़पी होंगी हां अच्छो को तो स्पीजिए लुक्ति कोश्चो को अपने मुत्सरों के संपनाला अ Präsident बाब भब चूए ठाब बाब भाब! बाबी बाबी आंके को लो बाबी शेकर डॉक्टर मेरे बीवी कैसी है डॉन्ट वरी शेज आउट ओफ डेंजर लेकिन गरवासे को निकालना पड़ा डॉक्टर इस कारण अब वो कभी मान नहीं बन सकती I am very sorry to say this Oh God क्यों रो रहे हो इस शेहर में आने की आपकी इच्छा नहीं थी फिर भी आपका मना कर लाने वाला मैं ही था मुझे एक बच्चे की तरह पाला तुमने लेकिन उसी बच्चे ने अपनी मा की हिस्फाज़त करने का करतविया खो दिया 24 ग्रिंटे कानून करतविया जनता और समाज के लिए ही लड़ता रहा लेकिन खाकी खाकी बोलने वाले ने हमेशा के लिए आपकी को खुचार दी अगर आपकी हिफाज़त न में कर सका तो ये पुलिस की नोकरी किसलिए ऐसा क्यों बोलते हो हमें जीवन में कुछ पाना है तो कुछ खोड़ना भी है उसके लिए डर कर तुम फरसे मूह मोड़ लो गए ये मर्दों के लिए शोभा नहीं देता ऐसा नहीं करना चाहिए अपनी फरसे कभी भी तुम मूह मत मोड़ ना मुझे अपने बज्जे का खोने का दुख नहीं क्यूंके तुम ही तो मेरे बेटे हो भागय में जो लिखा है वो कभी नहीं मीटता बेटी हुई तो शाधी करके विदा होने तक हमारी प्यार में हिस्सा मांगेगी बेटा हुआ तो बड़ा होने तक प्यार में हिस्सा मांगेगा अब तो ऐसा कोई समस्या ही नहीं है भाबी भाबी मुझे बाफ कर जणा भाबी अरे ऐसा मूर क्यों बनाए है मुश्कराती हुए काम पर नहीं जा सकती क्या इतना बस है काम कराँ सुनो जी शाम को जल्दी घर आजाना हां क्यों आओ किसली आओ ऐसी कौन सी आफ़त आपड़ी ये बताओ शास्त्री जी ने साड़े चार बजे तक का हमारे मिलन के लिए अच्छा मूरत बताया शास्त्री जी ने सुब मूरत बता दिया इसका मतलल मेरे इंतिजार की गड़िया खतम हो गया आज में बहुत कुष्ण जूती है काई बार में चलो गले लग जाओ मैं अभी तुम यहां रहोगे तो परिशान करोगे तुम काम पर जाओ ठीक चार बजे घर आजाओ यह वासे तुम्हें पार्ट टाइम जब तरके आता हूं ओके बाई पाई बूद्ध क्यों संसकार यह क्या करें देरी देरी पूझे ना यह क्या यह मैं ने जब आँ संसकार आँ आइका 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 अह और अह अरे ओधु कर अःकारा हिए नर्रकल कॉम्चित ऑठकाराम बारा कवाए प्राइड अंधर क्या कर माः नमस्ते से ये ये अ्ठकाराई न्हें मैं भी उसी को ढूण रहा था सार मजाक ना करो आज ढूणोंगे या मैं करमिस्टर से जाके कहूँ अरे क्या सुबार अजी चादी आगे ना अर्भी मेरे कश्ट को समझो मेरे मागे अंकी मिच्छा कुए का पानी पीना मेरे पहले उच्छा तो पूरी ओड़ी तो मेरे प्यारे हमी होगी अजी अभी आया डालिंग को आओ सुबा आजाना भाई कहां पे शुबाद के जिन पे आजाना मेरे भाई चोड़ो कितने बजे अरे सुबाद के आजाना दिर्मेती रात में को आजाना फोट यांसे अभी आया डालिंग ये लो अब तुम रात अकेले गुजारो किसली है साड़े चार बज़ के मतलब मेरा बाद बज़ गया शास्त्र सास्त्र को छोड़ो सास्त्री को बीच में क्यों लाते हूं कि जाए मैं थी तौन रख्त्र कर गया साड़े शार करता हूं सास्त्री मैं तुझे बला दर्केस में धर करका ही रहूंगा सुबह से कुऊं दिखाता हूं बोलके कई गयों दिखा दिया सच्छ में कुऊं भूंद लोगे तुमारह कुऊं खो गया उसकी गैरेटी तुम्हारे पास है और मैं भी तुम्हें गैरेटी के साथ उस कुवे तर ले जाऊंगा कैसी भी करके खोच के दिखाऊंगा सार मेरे मा की अंती में इच्छा है कि वो कुवे का पानी पी उसे ढून दो बगवास बंद करो अब भी मैं तुम्हें इस कुवा के पास ले जाता हूँ देखो यही वो कुवा ना जो खो गया था हाँ यही मेरा कुवा है बड़े बड़े प्रिस्तों अफिसर नहीं ढून सके पर आपने ढून लिया यह मेरा कुवा नहीं है कमिशनर से बोलके तुम्हें दी पर्मोट करवा दूँगा अने पाफे मेरा नूमे क्या कर रही है तू ए तुम्हारे रूम में नहीं आँगी तो पड़ोसी के रूम में जाँगी क्या मैं अभी देखिये जा रहे हूँ तूबे शाम ड्यूटी ड्यूटी केके मुझे परिशान कर रखा है तुमने ए इस तरह शकल क्या देख रहे हो हाँ? बात करो हाथ नहीं लगाने का है? तुम मेरी परसनल जगे पे हाथ रख सकते हो लेकिन मैं तुम्हें हाथ नहीं लगा सकती उसी एक बात को लेकर कितना तंग कर रही है मुझे को यहाँ से बाहर जाने का क्या लेगी तू? यहां से बाहर जाने कम है मैं एक छोटा सा मोटा सा तुम्हारे जैसा एक नम्या सा बच्चा चाहिए मुझे यही मेरी किस्मत है सोचकर मैं अपनी जिंदगी ऐसे ही गुजार दूँगी उसका चहरा देखकर नहीं तो तो मुझे मंगल सुत्र पेना दो मैं आर्या की पत्मी बन गई हूँ सोचकर अपनी पूरी जिंदगी खुशी से गुजार दूँगी मैं यहां शादी हनीमून मना ले के लिए नहीं आया हूँ मेरे जिंदिगी का एक लक्ष्य है उसे पूरा करने के लिए आया हूँ तू सीजी दर से जाती है के नहीं यहां से अगर नहीं गई तो यह तुमारा पोली स्टेशन नहीं मेरा बेड्रूम है शराफ़त से मेरी बात सुनों नहीं तो मैं सिर्फ बोलने वाली औरत नहीं हूँ मैं अभी कितने दिनों तक इंतिजार करूं मेरे ब्रह्मचारेगा नाश मत करो मुझे छोड़ दो मत करो, मत करो, मत करो हद कर दी तुम मुने किस मुझे को क्यूं किया तुम अभी कहे तेरा सप दों काना रजा तेरी मेरी जोड़ी नाचा मेही नादा कैसे खुदन से पड़ा है पाला मेरा पीछे चोड़े लेना मत अइसी है तु तुना जी, तुना जी आज लेला पाहों में मुझे तुम सरा, मुझे तुम सरा हाद करती तुम्मुने किस मुझे को क्यों किया थे उतरे नहीं, उतरे नहीं, ऐसा है प्यार गय देखो कुमार दुनिया ये हो, ये रखे उतर, हमको नहीं किसी की दरकार प्यार कहो, ऐसा हसर, मिलने की हो अज दोनों तरफ तरसी जिल तरसी, तरसी परसी जिल तरसी मिल नज तुम्मे ख़त कर दी तुम्मुने किस मुझे को क्यों किया ओप हेई इक दिल को ये ले होना ही था दिल ये मेरा मेरा ना रहा ठकिया ने तू कहा था मुझे से दिल ना किसी को तुझी ना ठबी दिल को तुझ बे आना ही था वर्ना मेरे बटकता रहता मिल दिल दिल मिल दिया आचती तुझी रहा है सर्चना अपने लिपाहों में हर कती तुमने किस मुझे को क्यों किया तुझे को है मेरे तपनों का राजा देरा साथ है ये तकना जेवन भर्ना तेरी मेरी जोडिना जा मेरी ना रा ये से बुझे को तुझे करा है पाला मेरा भीचे चोड़े लेला मत लो ऐसी है तू पोस्ट क्या बात है सर दरवार एपार्टमेंट में हतियारों का धंदा हो रहा है सर आज साम को बोलों महां से कहीं जाने वाले हैं आप जल्दी करें तो उन समों को हतियारों के साथ पकड़ सकते हैं सर पकी खबर है सर मैं चलता हूं सर अंकल अंकल बाल दो ना क्यों बेटे बड़े वक्त क्या बनना चाहते हो सचीन तंदूर कर बनूंगा अंकल मैंने बाल ने फ्हेंका उन्हों ने फ्हेंका है! ड्योंग प्योंग! आपूँ भी आपूजाने नापूजानी नापूदे लिवा ओकी कारी नापूदेर वाओॉदेर के नापूजानाइएक। है अलो, ASP, here. एस पी, आर्याने हमारे डिप रेट डाला है तुम उदर बैठ कर क्या उखाड़ा है मुझे हत्यार सप्प्लाई करना है जल्दी सुने हाटाओ सर मैं भी जाता हूँ जो भी करना है जल्दी जाके कर लड़ कर you लड़ कर युझे हुँ लड़ कर झांग लड़ कर झाहन barking लड़! कर दो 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 कर हर्你說 आया है तुम लोग सड़ा बस से सनंडर हो जाओ, वरना मेरे जवान एक-एक को भून जालेंगे जोन सुट हर्या, आर्या तुम फूट हर्या आरिया, डोन शूट इम आरिया, मेरी बाद जान से सुनो मैं तुमसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि उसको बोली मत बरो मैं सीनिर ओफिसर के से से बोल रहा हूँ कानुन को अपने हाथ में मत लो देख रिया, मुझे बचाने के लिए तुम्हारा डिपार्टमन ही आ गया मुझे ले जाकर क्या करोगे? जेल में ठूसोगे? चुटकी बजाने से पहले आजाद हो जाऊँगा तुम लोग वी आईपी के घरों की रक्षा करने वाले कुट्ते हो तुम सबों को भोकने के सिवा कुछ नहीं आता काटने के लिए घर का मालिक इजादत नहीं देगा काटोगे तो कॉर्परेशन वाले जीने नहीं देगा ऐसा है तुम्हारा पुलिस डिपार्टमेंट शूट करने की पर्मिशन नहीं देगी मुझे शूट किया तो तुम्हारी नौकरी जाएगी एक तरह से देखा जाए तो तुम लोग नाम के पुलिस हो बस कपड़े पन कर घूम सकते हो कर कुछ भी नहीं सकते खाकी हमारे देट की इफाज़त करने वाला ही नहीं पर यहां तो वाच्पन पहनते हैं ड्राइवर पहनते हैं साथ ही बाथरूम क्लिनर भी पहनता है तो मुझी काम के लायक हो अभी जाओ सुबह आकर मेरा बाथरूम साफ कर देना और एक बात इतिहास कहता है औरत के अपमान से रामायन हुई महा भारत हुई यह भारत मादा भी एक औरत है ना तुम्हारी मा है तुम्हारी इस मा को हम जैसे लोग अपने मतलब के लिए बर्सों से शोशन कर रहे हैं और आगे भी करते रहेंगे तुम जैसे पुलिस वाले क्या कर लेंगे बातों से तो तुम काफी बुद्धिवान लग रहे हो क्या तुम्हें किसे ने कुछ बताया नहीं एक भारते के सामने भारत माता की बुर्याई नहीं करनी चाहिए तुम्हारे किये पापों के सजा इसी धर्ती पे देने का मुझे मौखा मिला है आगे जिस देश में इज़त मिलेगी उसी देश में जाएके पैदा होना है कुछ अर्या जों शूटें तुम अचाने वह ज़ंग दखे मुझे वह जिंगा चाहिए आई वांटिनाल तुमारे सीङर अपिसर के असे असे बॉल्मा हूँ तुम कानू नहीं दोर दखे जों शूटें मिस्टर आरिया, अपने सीनियर आफिसर के मना करने के वापजूद, आपने आरोपी पर गोली क्यों चलाई? आखिर क्यों? वजह बताएंगे? इन जैसों को ये यूनिफार्म, पावर, रिवालवर देने का मतलब बंदर को शराब पिलाना है, इसलिए ये लोग घमन में काम कर रहे हैं क्या है? अब तुम्हारी मर्दी की एसाफ़ते किसी को मारना, किसी दे छिंग खाना खाने के लिए ये जंगी जनवर नहीं है? आप शहर में रहे रहे हैं, वो भी सुल्चवे समाज में मालूम है सर, मालूम होते हुए भी तुमने अगर ये काम किया, तुम एक इर्रेस्पॉंसबिल आफिसर हो अरे आरिया, चुप चप क्यों खड़ा है? जवाब दे, answer him, otherwise you'll be suspended I'm sorry sir, गवाहों को रोनना, अपराजियों को कोर्ट से जेल तक और जेल से कोर्ट तक लेके जाने वारे शेकूरेड़ी गाड की नोकरी मुझे पसंद नहीं है sir अगर ऐसा है, तो इस डिपार्टमेंट में क्लिवाए, किसी और गुंटे की साथ जाना साना correct sir, आपके कहें मुताबिक मैंने गुनाहगारों के साती बनने की बहुत कोशिश की मगर नहीं हो सका, ऐसे किरदार तो हमारे डिपार्टमेंट में भरे है जानचा जो किसे बात कर रहा है, जबान को लगाम दे लगाम दो अपनी जबान को, गुनाह करना कानून को पसंद नहीं है और बतमी से पेशाना इस आरियों को पसंद नहीं है मैं जो हैंडल करना साधान केस नहीं है sir, इस देश की रक्षा के लिए जो गंज और बाकी हत्यार आए थे उन्हें नेक्सलेंट तक पहुँचाने वले गिरों में, ये एस बी भी पूरी तरह से शामिल है, इसकी मेरे पस पक्की इंफरमेशन है मैं यहां पर इसने नहीं बैठा हूँ कि हत्यारों की स्मगलिंग कौन करता है, किस लिए करता है, किसको देता है, ये डिसकर्स करने करे लाए, एक सीनेर आफिसर के ऐसे से मैंने तुम्हें मना किया इसके बाब से तुम्हें ने शूट किया इसके जनम देनी वारी मा को कुछ बोला तो इसको इतना गुस्सा आ गया, सो करोर भारतियों की मा है मेरी भारत माता, उसकी बेस्ती करने से मुझे गुस्सा नहीं आएगा क्या अच्चा चारों का देखों, ब्रश्चा चारों का देखों, इसने कर दिया सब का बढ़ दफास जाई का ये रख बाला है, दिले रहा दिलवाला है, हर कदने में तू बने ठा आर्या, आर्या, सब का तू भरोसा, आर्या, आर्या, अंधेरे का दूरिया जय हो, जय हो, सच्छाई की जय हो, जय हो, जय हो, आन्या की जय हो जनपाल, ए जनपाल, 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 जनपाल अपनी मन मर्दी से पूछे बिना घुसा है, मेरी हविलीव क्या तुमने धरमशाला समझ रका है गैर कानूनी हत्यारों का धंदा करता है तुमारा बेटा धनपाल गोवर्दन, इसकी पूरी खबर है मेरे पास किसी पागल कुत्ते ने भौंग दिया, तु वो सच है या जूटी सी खोच किये बिना, किसी की इजाजत लिये बिना, तुने मेरे घर में घुशने की हिम्मत की पुलिस की ड्यूटी में सब कुछ जाइज है, आदी रात भी न देखते हुबे, मुख्य मंतर के घर में घुशकर उसे क्याद करने वाला हुँ मैं, उसके सामने तेरी क्या उकाद है? ठीक है, उसे अरस्ट करने के लिए वारंट है तुमारे पास? अरस्ट वारंट? उसे बचाने के लिए हमारे लोग आठों दिशाओं में सारे ग्राहों के साथ हिफादत कर रहे हैं, मालू में तुझे? उन सभी ग्रहों का अधिपती, मैं हूँ, चनी महाराज हूँ मैं, तेरे और तेरे बेटे के सर के ओपर विराजा हूँ, उसे इस जहां में रखूँ या उस जहां में भेजूँ, पैसला तुमारा है। तुमों देश का सोधा करने वेले कमीने कुत्ते गदारो, कल शाम तक धनपाल गोवर्धन को मेरे पास लाकर तुम लोग अपने अपने प्रान बचा लो, नहीं तो अपनी जिंदेगी बचाने के लिए मेरे पाउं पकडने होगे तुम लोगों को, ऐसी हालत पैदा कर दू करने वाले पांडव अर्जुन की तरह मैं तुम्हें अपने हातों से कफन पहना कर, तुम्हारे पूरे परिवार की समाधी बना कर, उस पर तुम्हारे नाम और काम की तक्ति लगा दूँगा, ये सो करोड भारतियों की कसम है मुझको सर, धनपाल को यहां के हर फैक्ट्रियों में, उसके गुदाम में, फोर्ड, ग्रैंड, मिल में, यहां के नर्सिंग होम में, हर जगा छापा माला सर, मगर वो कहीं नहीं मिल रहा है, बाहर जाने वाले हर रास्ते पे नाकाय बंदी कर दिये सर पुलिस की आँखों में धूल जोकर कैसे भाग सकता है वो, अच्छा, हमारे एस्पी साब कहां है, वो लीव लेकर आउट अवे श्रसन जा रहे हैं, ऐसी सूचना मिलिये सर, यहां धनपाल गोवर्दन भी गायब है, at the same time, हमारे एस्पी साब भी गायब है, ओफिसर, सर, ह एस्पी साब डिपाल्मेंट की काल से जा रहे है, एड़ परजेंड की तूर चेकपोस क्रोस कर चुके हैं, ऐसा मेसेज आया है सर, हां ओफिसर, एस्पी की गाड़ी इस चेकपोस्ते, दूसर चेकपोस्ते कब-कब जाएगी, उसका मुझे इमिडेट वायरलस मेसेज देना Come on quick, hurry up! Hello, SP here. Sir, Arya speaking, sir. Bola, Mr. Arya. Sir, एपकी कार में बाउम रखा मुझे इंफरमिशन मिलिये. What? हमारे कार में बाउम इसकिया है? Confirm information, sir. But how it is, sir? जरा काड़ी रोखना? Sir, कार से भाहर आ जाएगी, sir, कार में बाउम है. What nonsense, तुम होश मेता हो? Sir, बाउम ब्लास्ट हो जाएगा, जल्दी से यहाँ जाएगी, sir. अरे सुनो, यह सरकार की प्रॉपर्टी से छोड़के मैं कैसे आ सकता हूँ? Sir, कार को मारो गोली, आप यहाँ जाएगी, sir. अरे जल्दी जल्दी से भाग तू. Sir, बाउम ब्लास्ट. अरे वारिया, खड़े खड़े मूँ क्या देखरो उसको गोली मारो, जल्दी से शूट करो. Come on, shoot him! आरिया, मैंने तुमसे कहा की शूट करो क्यों नहीं किया? बाहर के क्रिमिनल्स कितने भी हम उने असानी से पहचान सकते हैं, और पकड़ भी सकते हैं. लेकिन तुम देशने डिपार्टमेंट रहें देश द्रोहियों को पहचानना बहुत मुश्किल है, मिस्टर प्रकाश कलमुडी, जिस क्रिमिनल को सारा डिपार्टमेंट खोज रहा है, उसे तुम रक्षा देकर बचाने की कोशिश कर रहे थे, तो कितना कमीना है? प्लिस डिपार्टमेंट में रहे कर उसके साथ विश्वास घाट करना, अपनी पत्नी से वेश्यव विर्दी खरके अपना पेट पालने के बराबर होता है, दोनों एक सम्मान है, तुम जैसे देश द्रोहियों अगर डिपार्टमेंट में रहेंगे तो देश में क्रिमिनल सरोडियों का ही राज होगा, ऐसी जिन्देगी जीने से तो तेरा मर जाना ही बहतर होगा, अरिया ये तुम क्या कह रहे हो, लोक, अगर एक ऐसा अपरादी मरता है, तो सो अपरादी मरने के बराबर है, बाकी के अपरादीों को तो हम बहुत आसानी से मार सकते हैं, लेकिन में ऐसे अपरादी तो बर्गत के पेड़ की तरह हैं, जिसे सई समय पे कार देना चाहिए, यही आरिया की पॉलिसी है, एम आ राइट, यह सर, यह क्या आरिया, तुम्हें क्या हो गया है, सर, इसे शूट करने का मौका मुझे दीजी, वाट, प्लीज सर, इसे मार गिराने क जो सई कारण बताएगा, मौका उसी को मिलेगा, सर, धनपाल खुद को बचाने के लिए, एस पी सर को गोली मार कर भाग गया, वाट, नांसेंस, आरिया, तुम्हें एक बार सोचो, एक ओफिसर, दूसर आफिसर को कभी मार सकता है, क्या, ऐसा करना गलती होगी ना, एक पु आदे, सहुआ ओ, एक एक दॉसर एक उना, एक भागएगा, एक भाट? थूइधार प्षू में जंद लेकर उसे दरकर ना मुर्द उहां बहग रहा है यह बोल रहा है शर्म नहीं तुझे उसके टुक्ड़े कर देना चाहिए रिशर्म पातना नहीं चाहिए पिता-जी उसका खून अगरन जमीन पर गिरा तो उस जैसे नजाने कितने और पैदा हो जाएंगे ऐसे रक्तवीच को जिन्दा जला देना चाहिए तभी हम बचेंगे जिर्फ बात ही करते रहोगे कोट में मेरे बेठे को कुट्टों की तरह उसने शूट किया तब कहा गई थी तुम्हारे मर्दानगी आज वो इसे मानने के लिए आया हाँ पिताजी हम इसी तरह चुप बैठे रहे तो आर्या हमारे वंश का ही सत्य नाज कर देगा ए धन्नो आज आर्या को जो मौत दूंगा उसे देखकर हमारे वंश रहने तक हमारे साय से भी पुलीस डिपार्मेंट डर कर कांपेगी हिम्मत रख बेटे प्राइब आर्या अर्या यू आर्या इदे बाएँ डिली करएवा दे जाएँ लोग स्वारी को Gew хотел सिरल्ब डाबैं पर ले उन星ा बाएँ वावज hill कर दो हाँ आना तेरा आना जैसे खुछ शिकार शिकारी के पास आता है वैसा ही है तेरे पास पुलिस का पावर है इतनी पुलिस फोर्स है हमें सपोर्ट करने वाली जनता तुम्हें और तुम्हारी गॉर्मेंट को दरा कर चलाने वाला हमारे गुंडे राज में कितनी ताकत है ये हम तुझे दिखा कर रहेंगे सिटी के एक सरकिल के एसीपी होने के बाद तुम्हारे अंदर इतनी हिम्मत स्टेट और सिंटल दोनों को समालने वाला मैं हूँ तो मुझे में कितनी हिम्मत होगी हाँ अरे तुम सब खड़ खड़ क्या देख रहे हो जाए काट दो से पिताजे आप क्यों आए इधर मेरा बेटा कितना महान काम कर रहा है यही अपने आखों से देखने के लिए आया हूँ समाज की रक्षा करने के लिए हमारी हफाज़त करने के लिए हमें पुलिस की जरूत है इन गुंडों के साथ मिलकर इस इमांदर ओफिसर को मारना चाहते हो तु कैसा इंसान है मेरा बेटा ऐसा कमीना गुंडा होगा यह जानती तो वे जनम दिन से पहले माँ डालती तुम जैसे मूख पेटरे को पाल पोस्ट कर अभी तक हम जिन्दा है यह हमारा भाग्य है आरे को मारने से पहले हमको मार डालो तुम मेरे पापों का प्रासित हो जाएगा मारे, काट डाल एई, घरवालों के वास तुलकर खड़ क्या होगे पहले उसका स्काट तो एई, तुम लोगों का इजमान बोल रहा हूँ उसको मार डालो, नहिंग तो तुम ब्यकार में मारे जाओगे तुम्हारे लिए मैं आपनी जान क्यूं दू शाब बास बेटा, अब तु मेरा असली बेटा है तु कैसा राक्षिश है, अब तक हमारे बच्चों को मूर बना रखा दा अपने स्वार्थ के लिए हमारे बच्चों को मरवारा था, उनकी नदिया भारा था तु मरो तेरा बच्चे मरे, तेरा बुरा खांदान मरे तेरी आउकाद मैं जानता हूँ, इनकी सपोर्ट के बिना तु कुछ भी उखार सकता है इतने दिन जन्ता तुझे देखके नहीं डरती थी तेरे पीछे ये लोग तो मन्चा और हत्यार लेके घुमते थे न, इनको, इनको देखके डरती थी इन लोगों की सपोर्ट के बिना तु एक कदम चलके दिखा सकता है बजार जाने के लिए इनकी जरुरत है, मंदिर जाने के लिए इनकी जरुरत और गुंडागर्दी करने के लिए इनकी जरुरत है इतना ही क्या जब तु अपनी बीवी की सथ घर के अंदर सोता है तो बाहर रखवाली करने के भी यह चाहिए तु तेरे इस जनम को तु गुंडागर्दी कहता है क्या ए गोवर्दन पाल तुम्हें उस दिन भी कहा था और आज भी कह रहा हूं मैं कॉन्वे स्कूल में पढ़के पुलिस वाला नहीं बना हूं कारप्रेशन स्कूल में पढ़के पुलिस वाला बना हूं अबे साले अगर आज मैं खा के उतार के हाथ में तमंचा पगल ना तुछ से ज़्यादा रोडी सम कर सकता हूं अगर पूरे शहर की मैं किंति करता हूँ तो तुम कितने रहोगे उसमें जेब कत्रे गुंडे ये एरिया वो एरिया वो महला सब मिला कर देखा जो टोटल तुमारी किंति कितनी पांच हेजर होगी तुम लोगों को सजा देने के लिए हम एक करोड लोग हैं जानते हो तुम तुम बड़े हो या हम बड़े हैं रिस्टिक्शन अगर नहीं होती तो हम पूरा भारत वाशी अगर एक साथ बिल जाएंगे हम तुमारा खार्मा कर सकते हैं तुमारी जड़े तक उखार देंगे तुमारी तरह गौर्मेंट को और पुलिस को अपनी गुलाम समझ कर ये कर आज इतिहास में नया पन्दा लिखेंगे गुंडों के हाथों से पुलिस वाला मारा इतिहास हो जाएगा नहीं तो इस आर्या के हाथों से गुंडा अगर्दी मिट गए ये इतिहास बनेगा उठाले तमंचा उठाना उठाना जो चाईब। पर खशार। घट झान प्ड़कनोesta, आरोगन कि भाले नारी कि वढमान इनी ऑचन नारी है कि अपने पाले। भर वे खधिवल से लुर बेंग खाइड उेड बड्युट जिया एाइड जार जार जब झाइडिल जारी इड्युट जारे लुर जारे जारे कर जबड़ने जारे झारे झारे जड़ने लुटaval बबदोर टर्कषणान करें कतरती है कि अचुए ते रखा कि अचुए पटूए कर दिए पाला कि अचुए ते अचुए प्रावा ते रखा ते रखा था ते रखा है झाल, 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 झाल